वेलकम टू मॉलेक्यूल लेक्चर ओन इम्मुनिटी एंड टाइपस ओफ इम्मुनिटी अब यह हमने आज इम्मुनिटी की शुरुवात की है इसमें अलग-अलग टॉपिक्स हैं इम्मुनिटी और इनके जो टाइपस हैं उसके बारे में डिसकस करेंगे हम लोग आदे यो मोरल और सेलमेटिट इम्मुनिटी कौन सी होती है इनके वाइड और इनके इम्मुनिटी काऊं सी होती हैं इस सब चीजों के बारे में भी डिसकस करेंगे हम लोग तो शुरुवात करते हम लोग इम्मुनिटी से इम्मुनिटी होती क्या है दा इबिलिटी ओफ एन ओर्गैनिजम तो fight against the disease causing organisms and to resist infection ये एक ability होती है एक शम्ता होती है किसी भी organism की कि वो fight करें लड़े किसी organism के खिलाफ और अपने को बचाएं और जो infection करते हैं जो बिमारी होती है उससे बचें तो ये एक शम्ता है किसी भी organism की जिसकी वया से जो organism होते हैं वो fight करते हैं fight करने की ability ही कोई हम लोग कहते हैं अब ये pathogens जो होते हैं वो कई तरीके के हो सकते हैं वाइरस हो सकते हैं बैक्टिरिया हो सकते हैं जो हमाई body में disease cause करते हैं अब कुछ ऐसे लोग होते हैं जिनकी immunity बहुत strong होती है कुछ ऐसे होते हैं जिनकी बहुत वीक होती है है वगर स्ट्रॉंग इम्मनEinty का मतलब है कि आपके infection नहीं हो सकता हो सब्सक्राइब को उनको पता नहीं चलता नहीं है कि'í कि इम्मुनिंटी ऐसे काम करोती तक इंप्ले स्टॉंग होती है कि वह जल से जल जो पाइतोजन ऑर बैक्टीरिया जो हिए कैसे उसको मार देती है तो जिसकी वजह से इन में छोटी छोटी बिमारी जो होती बहुत लंबे समय तक चलती है अब आज कल जो करोना वाइरस चलना है तो इसमें भी आप देख सकते हैं जल से जल वही लोग रिकवर कर पाते हैं जिनकी इम्मुनिटी बहुत स्ट्रॉंग होती है जिनकी इम्मुनिटी बहुत वीक होती है वो जल्दी रिकवर्ण नहीं कर पाती है तो lav hem indians हैं इंडियन की इम्मुनिटी बहुत स्ट्रॉंग होती है जिसकी वजह से भी हमाई में जो फाइटिंग जो करोना खिलाफ फाइट कर रहे हैं तो उसमें हम लोग जाधा सक्सेस्पुल हैं विल्ड में जो जाता हैं उनकी इंटिटी इतनी इन इन चाहँ SUS की बहुत स्ट्रॉंग में होती एं दिला कंपार्म को आपकी भाथी जो भुक्षित्AST पैंग सब्सक्राइट हूं आपकी बागिसफिस डीक वर्डश अवbn और कोई चाहिट niesू अब यह branch of science which concerned with immune response to foreign challenges known as immunology अब यह branch of science है जिसमें हम लोग immunity के बारे में study करते हैं और कैसे हमारे immune system जो होता है वो बहरी वाले agents को resist करता है और infection नहीं होने देता है तो यह हमारे topic की आज शुरुवात है immunity आगे अब देखते हैं अब types of unity देख लेते हैं दो तरीकी की immunities पाई जाती है एक होती है innate दूसरी होती है acquired innate immunity जो होती है वो first line of defense होती है मतलब एक घर था और जांपिल घर था उसमें कमरा था कुछ guard जो थे वो बाहर थे गेट के पास कुछ guard जो थे वो रूम के पास थे तो अब अगर कोई बाहर से माने कोई चोड या कोई भी आएगा तो पहले उसको यहां gate पे जो guards है उनसे निबटना पड़ेगा तो यह जो innate होते हैं यह first line of defense बनाते हैं तो जो पहले action लेंगे और avoid करेंगे यह होते हैं हमारी first line of difference अब यह birth से ही present होता है जबसे पाइदाइशी होती है और इसमें बहुत से factor होते हैं जो relatively non specific होते हैं मतलब किसी एक के लिए नहीं होते हैं सब के लिए होंगे अब ऐसा नहीं है कि selectively मानिए bacteria के लिए है virus के लिए नहीं है नहीं ऐसा नहीं होगा यह bacteria virus सब के लिए होंगे यह जानते हैं कौन आया कौन नहीं आया बस जो भी आएगा उसको रोक लेंगे दूसर होता है हमारा acquired immunity acquired immunity क्या करते हैं यह form करते हैं second line of defense अब for example यह जो हमारे यहां पर गाड्स से जो gate के पास थे उन गाड्स को मानिए इसने क्या किया इनसे कैसे बचके यह virus निकल आया इनको penetrate कर दिया जैसे भी क्या जो भी किया यह आ गया अब जब यह अंदर आ गया तो यह जो अनदर जो रूम के आस गाट इनसे इसको निबठना पड़ेगा तो वाइरस अब क्या करेगा इसे इसे fight करेंग हैं तो अब यह जो हमारे याले गाड्स हैं यह virus को पकड़ेंगे उसको मारेंगे और fight करेंगे, तो आपस में fight चलेगी, तो यह जो बना रहे हैं, यह second line of defense बना रहे हैं, तो जो acquired immunity होती है, वो हमारी second line of defense होती है, acquired मतलब इतरीकिस adapt की भी immunity, इसका मतलब ही होता है, इसको एक और नाम इसका adaptive immunity कहते हैं इसको, और यह specific होती है, मतलब इसको याद रहता है कि कौ साथ पिछली बार antigen आया था, जो भी virus या bacteria आया था उसके बारे में यह याद रहता है, क्योंकि इसके पास memory होती है, इसके पास memory होती है, और selectively eliminate कर सकता है, अब क्योंकि हम लोग के body में E. coli bacteria भी पाए जाते हैं, जो useful bacteria है, तो वो जो bacteria होते हैं हमाए, guts में पाए जाते है तो उनको यह नहीं मारेगा, बट यह उनको मारेगा, जो bacteria पैथोजनिक हैं और disease cause करते हैं, अब innate immunity क्या होती है, जो innate immunity है हमारी, उसको natural immunity भी कहते हैं, native immunity भी कहते हैं और inherited immunity भी कहते हैं, यह since birth होती है, लग पाइदाशी होती है, और not specific होती है, किसी एक pathogen के लिए, और यह सब के खिलाफ क्या करती है, यह act करती है, बल्लब सबसे बचाई ही है, कोई यह selective नहीं होती है, rather act against all foreign molecules and pathogens, सब के खिलाफ यह क्या करती है, वर्क करती है, उसको पता नहीं होता है कि यही antigen जो था वो पिजली बार आया था, It does not depend on previous exposure and has no memory, अब इसके पास memory नहीं होती है, बहुत बड़ा point है, कि इसके पास memory नहीं होती है, जिसकी वैसे याद नहीं रहता है, अगर इसके पास memory है, उसने किसी को देखा, तो उसको याद रहा, अब इसके पास memory ही नहीं होती है, तो यह क्या करता है, जान नहीं पाता और रोकता सब को है, किसी को भी अंदर नहीं आने देख, इट, प्रोवाइज्डी अफ्रस लाइन वब देफैंस अगेंस पाता हया था गिए फस्स लाइन कि होती है, जो गेट पे WAS होंगे हमारे ही फस्स लाइन उप्नेश होंगे, तो वह पहले रोकी है, अब जो इनेट इप्निटी होती है, इसके कई बैरियर्स होता है, जो पहला barrier है हमारा वो है हमारा physical barrier जिसमें skin and secretions आते हैं secretion में sweat, sebaceous gland और यह सब secretion oil secret जो होता ही सब होता है इसमें enzymes होते हैं जो इनको क्या करते हैं foreign antigens को रोखते हैं दूसरी होते है chemical barriers जिसमें cytokines आते हैं और complement proteins आते हैं अगला है cellular barriers cellular barriers बोले होते हैं इसमें phagocytic cells आते हैं या NK cells और inflammatory barriers आती हैं जिसमें swelling और उसे बोह जाती है तो यह थे इनके following barriers यह भी हम आगे nove Scroll करें इनको ऐभी क्व दिसकॉस करें एक फिजिकल बैरियर कांसो होते हैं chemical barriersill बैरियर क कॉनसों होते हैं अब दूसरा है हमारा acquired immunity, यह बहुत important है, it is not present from birth and developed during an individual's lifetime, यानि कि यह पैदाईशी नहीं होती है, यह lifetime में कोई भी organism क्या करता है, develop करता है, it is pathogenic specific, यानि कि यह pathogen specific होती है, selectively eliminate करती है, क्योंकि इसके पास memory होती है, and is capable of recognizing and selectively eliminating specific foreign antigen, अब यह specifically कर सकता है, क्योंकि बहुत से bacteria हमाएं, उसमें भी जो important bacteria हैं हमाई body में पाए जाते हैं, तो उनको eliminate नहीं करेगा, यह selective eliminate करेगा, मनलब उससे pathogen ही को करेगा, pathogen for example typhide आ गया था हमाई body के लिए, तो typhide को करेगा eliminate, अब वो typhide क्या करेंगे, जो typhide के खिलाब antibodies बना ही हैं, वो किसी और खिलाब वर्थ नहीं करेंगे, तो यह क्या होता है specific होता है, यह specific pathogen के लिए selective होता है, और यह second line of defense बनाता है, इसके दो responses होते हैं, एक primary response होता है, एक secondary response होता है, primary response क्या होता है, when it encounters the pathogen for the first time, जब हमारा immune system किसी भी pathogen से पहली दफा मिलता है, तो उसको primary response कहते हैं, और यह response जो होता है, वो low intensity का होता है, दूसरा होता है हमारा secondary response, जो subsequent encounters को होता है, वालिए दुबारा वही encounter हो जाए हमारे pathogen दुबारा आ जाए हमारे body में, और यह high intensity का होता है, अब मैं समझाता हूँ यह कैसे, देखिए primary response मनलब, अब आप अपने घर में रहते हैं, यह आपका घर है, ठीक है, अब यहाँ से कोई मानी चोर आ गया है, कुछ आ गया है, मानी चोर मनलब कोई यूह ही आ गया है, यहाँ सेल्समेन क्या था, सेल करने आ गया है, अब सेल करने आ आया है, तो आपके दरवाजे पर आया, तो यहाँ पर आप निकलके आया है, अब आप ने देखा उसको आपने पूछा भईया तौहां नाम क्या है वो क्या काम आप ने बात की एसे यहाँ पर आपने 10 15 मिनट ले लिया आपने बात करी बात Nest समानि तो आपjakजनिये मैंने महलिए 10 मिन आपने बात की तो उससे कहा कि बाद में नहीं еंगे आप आप उसको पैचानगे तो यह जो था यह था प्राइमरी रिस्पॉंस अब अगर मानिए आप सेम इंसान वही जो सेम सेल्समें था अब यहां पर निकल के आए यह आया था सेल्समें दुबारा अब आप क्या करेंगे अपकी बार आप दरवाजा जो खोलेंगे पहले लेंगे या तो आपको नहीं लेना होगा तो मना कर देंगे लेना होगा तो उसको फिर रोक लेंगे तो यहां पर आपने रैपिड रिस्पॉंस दिया यहां पर आपको ज्यादा टाइम नहीं लगा उसका नाम नहीं पूछा क्या पर यहां काम करने यह भी सब नहीं पूछ secondary response क्योंकि पहले जब encounter होता है primary response होता है उसमें हम पैचान लेते हैं यह antigen है अभी हमाई बॉडी में आये तो इस ते क्या किया इसके खिलाब antibodies बना और antibodies बना के B memory cells बना लेते हैं जो याद रखते हैं अभी जो adaptive immunity होती है वो दो तरीखे के होती है वो depend करता हमके lymphocytes बें बी cell mediated immunity होती है और T cell mediated immunity होती है यह synthesize or circulate क्या करती है antibodies बनाती है और यह antibodies work करती है pathogen के खिलाब इसको humoral या humoral immunity कहती है दूसरा होता है हमारा T cell mediated immunity यह synthesize और release करती है अलग-अलग cytokines जो cells को affect करते हैं infected cells को इसको cellular और cell mediated immunity भी कहते हैं क्योंकि required जो होती है वो दो तरीके की होती है वह हम आगे discuss करेंगे कि यह दो categories में आती है passive और जो हमारी passive और active immunities होती है हो depend करता है कि कैसा exposure हुआ है कैसा antigen exposure हुआ है antibody transfer हुए है इसके बार हम लोग अगली वीडियो में discuss करेंगे अब मैं बताता हूँ कैसे आप immunity अपनी boost कर सकते हैं immunity boost करने के लिए सम्में सिंपल साथ है कि आप यहाँ vitamin c खाई है vitamin c जो होता है जितने भी citrus fruit होते है हमारे orange जो होते हैं जितने भी खटे फल होते हैं यह खाने से क्या होता है इसे vitamin c मिलता है और vitamin c क्या गरता है यह हमारे immunity बढ़ाता है जिससे हमारे wbc को work करने में असानी होती है please like share and subscribe